जय हिंद दोस्तों, welcome to Sonu army classes. Friends, last video जो मैंने आप लोगों के लिए बनाया था टाइम एंड वर्क का, वो पार्ट वन बनाया था और उसमें बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस हो रहे थे, इसलिए मैंने ज़्यादा लंबा वीडियो ना बनाते हुए उसको दो पार्ट में डिवाइड कर दिया है। तो आज के वीडियो में मैं उसका आपके लिए पार्ट टू लेकर आई हूँ, जिसमें उसके जो बचे हुए क्वेश्चन से और ज़्यादा अच्छे से लेवल वाले क्वेश्चन जो एग्जाम में पूछे जाते हैं, फिर जो एग्जाम में भी पूछे गए हैं वो सभी जो है मैंने इस वीडियो में इंक्लूड किए हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा बिना किसी स्किप के, क्योंकि एक भी क्वेश्चन अगर आप छोड़ेंगे तो आपको नेक्स्ट क्वेश्चन समझ में नहीं आएगा। तो चलिए हम जो टाइम एंड वर्क है, कार्य और समय, इसका पार्ट टू स्टार्ट कर लेते हैं।
चलिए थोड़ा सा और क्वेश्चन हम लेवल बढ़ाते हैं। क्वेश्चन में कहा कि x एक कार्य का एक बटे चार भाग, तो x एक काम, कोई सा भी काम होगा एक काम, उसका कितना एक बटे चार भाग कितने दिनों में पूरा कर देते हैं, वो दस दिनों में पूरा कर देते हैं। तो यहाँ पर उनका एक काम कितने दिनों में पूरा हो जाएगा, चार को हम उधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो चालीस दिन में पूरा करेगा वो। ये एक्स के द्वारा एक काम को किए गए दिनों की संख्या आ गई। तो एक्स का एक दिन का काम यहाँ से कितना निकलेगा, वन डिवाइड बाय फोर्टी। आगे क्वेश्चन में कहा है y उसी कार्य का चालीस प्रतिशत, तो y उसी काम का कितना चालीस प्रतिशत कितने दिनों में पूरा कर लेगा, चालीस दिनों में कर लेगा। ये y का आ जाएगा। और चालीस प्रतिशत को आप इस तरह से लिख सकते हो, forty into hundred into work, एक काम का इतना प्रतिशत, इतना प्रतिशत कितना चालीस दिन में, तो ये हो जाएगा चालीस से चालीस कैंसिल, तो कितना सौ दिन लगेंगे उसको, सौ दिनों में कंप्लीट करेगा। Z का क्या बोल रहे हैं ये कि Z उस काम का एक बटे तीन भाग कितने दिनों में पूरा कर लेंगे, तेरह दिनों में। तो एक काम को Z कितने दिनों में पूरा करेगा, तेरह तिया उनचालीस, यानी कि थर्टी नाइन डेज में। तो Z का एक दिन का काम निकल जाएगा, वो कितना होगा, one day work, one divide by thirty nine. अब क्वेश्चन में कहा है कि कौन पहले काम पूरा कर लेगा। तो फ्रेंड्स अगर हम यहाँ पर देखें कौन पहला का, काम पूरा करेगा, एक्स चालीस दिन लगा रहा है, वाई सौ दिन लगा रहा है और जेड कितने दिन लगा रहा है, थर्टी नाइन डेज। तो सबसे कम दिन में कौन काम पूरा कर रहा है, जेड। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, जेड सबसे पहले उस काम को पूरा कर लेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए और बी एक साथ कार्य करते हुए एक कार्य को आठ दिन में पूरा कर सकते हैं। ए और बी एक काम को पूरा करते हुए कितने दिन लगाएंगे, एक काम को पूरा करेंगे कितने दिन में, आठ दिन में। तो उनका दोनों का मिला के एक दिन का काम कितना निकलेगा, वन डिवाइड बाय एट। आगे क्या कहा है, बी अकेला इसे बारह दिनों में, तो बी का एक दिन का काम कितना निकलेगा, one divide by twelve. Directly कर रही हूँ यहाँ पर, बार बार नहीं सॉल्व करेंगे। बी का भी कर लिया। उसके बाद बोला है कि चार दिन कार्य करने के बाद बी ने कार्य छोड़ दिया, तो बी का एक दिन का काम ये है, तो बी का हम यहाँ से चार दिन का काम निकाल लेंगे। तो चार दिन का काम निकालेंगे तो दोनों साइड चार का मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये चार बटे बारह, चार तिरी बारह, मतलब एक बटे तीन काम वो पूरा करेगा चार दिन तक। चार का क्यों निकाला है फ्रेंड्स हमने, क्योंकि इन्होंने क्या कहा है कि चार दिन ही काम करा बी ने और छोड़ दिया। अब जो शेष काम बचेगा, मतलब बी का जो चार दिन का काम है, एक काम में से बी का जो चार दिन का काम है वो माइनस कर देंगे तो जो रिमेनिंग काम है, बचा हुआ काम है, वो आ जाएगा। तो तीन एकम तीन और माइनस वन, दो बटे तीन भाग क्या है काम का भी बचा हुआ है। अब इसको पूरा करना है ए को, तो उसको कितने दिन लगेंगे, तो ए एक दिन में कितना काम करता है वो हमें निकालना पड़ेगा। सबसे पहले तो ए का एक दिन का निकालेंगे तो ये ए प्लस बी है, इसमें से आपको बी का एक दिन का काम माइनस कर देना है। ये वन डिवाइड बाई एट है, इसमें से आपको माइनस करना वन डिवाइड बाई ट्वेल्व, इसका आप एलसीएम ले लो तो कितना आएगा ट्वेंटी फोर, आठ या चौबीस, बारह दोना चौबीस, तीन दो पाँच बटे चौबीस, ये आ गया ए का वन डे का काम, ये ए का एक दिन का काम आ गया। अब ए एक दिन में इतना काम करता है, लेकिन उसको कितना दो बटे तीन भाग पूरा करना है, तो यहाँ पर हम उसका जो काम है वो निकाल लेंगे। यहाँ पर इसको हमने माइनस किया था तो यहाँ पर आ जाएगा वन डिवाइड बाय ट्वेंटी फोर। तो ए एक दिन में कितना काम, ए एक काम को कितने दिन में पूरा करता है, चौबीस दिन में। तो ए एक काम को चौबीस दिन में पूरा करता है तो दो बटे तीन भाग को कितने दिनों में पूरा करेगा, उसको चौबीस को दो बटे तीन भाग से मल्टीप्लाई कर दे, तीनों आठों चौबीस, आठ दूनी सोलह दिन। तो ए को कितना टाइम लगेगा, सोलह दिन। फ्रेंड्स क्वेश्चन बहुत कॉम्प्लिकेटेड, अगर हायर लेवल का पेपर आता है तो इस तरह के क्वेश्चन आने के चांसेस ज़्यादा हैं, तो आप प्रैक्टिस करिए। क्वेश्चन को कैसे करना है, बिल्कुल बेसिक मेथड है, स्टेप बाय स्टेप सॉल्व करते जाइए और रटना नहीं है, कंसेप्ट को ध्यान में रखते हुए क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो बहुत इजी पड़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ए और बी एक साथ एक कार्य को तीन दिनों में पूरा कर सकते हैं, तो ए और बी दोनों एक काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे, तीन दिनों में। तो एक दिन का काम यहाँ से हम निकाल लेते हैं कि एक दिन में वो कितना काम पूरा करेंगे, वन डिवाइड बाय थ्री। अब आगे क्या कहा है कि उन्होंने एक साथ शुरुआत की, दोनों ने एक साथ काम करने की शुरुआत की, लेकिन दो दिन के बाद बी ने काम छोड़ दिया। तो हम यहाँ से ए और बी ने कितने दिन काम करे एक साथ, दो दिन। तो उनका दो दिन का काम निकाल लेंगे तो वो कितना होगा, टू डिवाइड बाय थ्री। अब काम कितना बचा है, एक काम में से अगर आप दो दिन का काम माइनस कर देंगे तो जो बचा हुआ रिमेनिंग वर्क है, रिमेनिंग काम है, वो आ जाएगा। वो कितना होगा, वन डिवाइड बाय थ्री, जो कि किसके इक्वल होगा कि जब बी और ए और बी दोनों दो दिन एक साथ काम करते हैं और काम को छोड़ देता है बी, तो जो बचा हुआ काम है वो ए ही करेगा। तो ए कितना, ए का दो दिन का काम आ जाएगा कितना, एक बटे तीन।
अब हमें बी का भी दो दिन का काम निकालना है, तो वो कैसे निकालेंगे हम, ए प्लस बी में से ए का काम माइनस कर देंगे तो कितन किसका आ जाएगा, यहाँ पर बी का एक दिन का काम आ जाएगा। तो क्या होगा, वन डिवाइड बाय थ्री है दोनों का मिला के, उसमें से ए का एक दिन का काम आप निकाल दोगे तो कितना बचेगा, एक दोनों का मिलके कितना, टू डिवाइड बाय थ्री है, दो दिन का काम दोनों का मिला के टू डिवाइड बाय थ्री है, तो उन दोनों उसमें से ए का दो दिन का काम आप माइनस कर दीजिए तो बी का दो दिन का काम आ जाएगा। तो वो कितना निकलेगा, वन डिवाइड बाय थ्री। अब इन्होंने क्या कहा है, तो बी अकेला उस कार्य को कितने दिनों में पूरा करेगा, तो बी कितने दिनों में पूरा करेगा, यहाँ पर बी का ये दो दिन का काम आया, तो बी का एक दिन का काम निकालने के लिए क्या करेंगे हम, इस टू को इधर ले जाएंगे तो one divide by three into two यानी कि वन डिवाइड बाय सिक्स इतना काम पूरा करेगा। और डेज निकालने हैं हमें, तो इसको रिवर्स कर देंगे तो कितने दिन में पूरा कर देगा, छः दिन में। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन टू। क्वेश्चन थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है लेकिन थोड़ा ध्यान से करेंगे तो आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए एक काम को दस दिन में कर सकता है, तो ए का एक दिन का काम कितना आ जाएगा, वन डिवाइड बाय टेन, जबकि बी उसे छः दिन में कर सकता है, तो बी का एक दिन का काम क्या आ जाएगा, मैं डायरेक्टली यहाँ पर लिख रही हूँ वन डिवाइड बाय सिक्स। अब आगे कहा है ना कि बी इस पर चार दिनों तक कार्य करता है, तो शेष कार्य को पूरा करने में ए को कितना समय लगेगा। तो यहाँ पर हम निकालेंगे बी का चार दिन का काम, तो बी का एक दिन का काम तो ये है और बी का चार दिन का काम निकालना होगा तो वो कितना हो जाएगा, four divide by six, two two ज़ा फोर, टू थ्री ज़ा सिक्स, टू डिवाइड बाय थ्री काम होगा बी का चार दिन का। बी चार दिन में इतना काम कंप्लीट कर देगा। अब बचा हुआ काम, तो बचा हुआ काम निकालेंगे तो पूरा एक काम उसमें से बी का दो बटे तीन काम उसने पूरा कर दिया, वो निकाल देंगे, माइनस कर देंगे तो हमें बचा हुआ काम आ जाएगा। थ्री वन ज़ा three minus two one divide by three काम, ये क्या है, बचा हुआ काम है। तो ये जो बचा हुआ है ना कि शेष कार्य है, उसको पूरा करने में ए को कितना समय लगेगा, तो ए का एक दिन, ए ए एक दिन में कितना काम करता है, इतना काम करता है। ए एक दिन में हम निकाल चुके हैं एक बटे दस काम करता है, तो एक बटे तीन काम मतलब काम का एक बटे तीन जो हिस्सा है बचा हुआ है, तो उसको करने में कितना, इसका मल्टीप्लाई कर देंगे हम यहाँ पर, तो वो कितना निकलेगा into one divide by three. तो ये one divide by three into day is equal to one divide by ten. अब इसका इधर मल्टीप्लाई कर देंगे तो कितना आएगा, three divide by ten work वो कंप्लीट कर देगा। अब यहाँ पर इन्होंने पूछा कितना समय लगेगा, डेज पूछा है तो उसको रिवर्स कर देंगे, टेन डिवाइड बाय थ्री कितना होगा, तो हमारे आंसर से अगर हम मैच करें तो थ्री थ्री ज़ा नाइन प्लस वन टेन, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। नब्बे आदमी एक काम को चालीस दिनों में करने में लगे हुए हैं, लेकिन यह पाया गया है कि पच्चीस दिनों में दो बटे तीन काम ही पूरा हो जाता है। कितने पुरुष को जाने दिया जाना चाहिए ताकि काम समय पर पूरा हो सके। तो इस क्वेश्चन को हम ध्यान से पढ़ते हैं। यहाँ पर हमें फ्रेंड्स क्या क्या दिया है, आदमी दिए हुए हैं, समय दिया हुआ है और काम भी दिया हुआ है, दो बटे तीन काम। तो ये समय, आदमी काम, ये सब हमारा किस फॉर्मूले में होता है इसमें, इसलिए हम ये वाला फॉर्मूला यहाँ पर यूज़ करेंगे। अब ये वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे तो यहाँ पर क्या-क्या पुटअप करना है, नब्बे पुरुष हैं लेकिन नब्बे पुरुष चालीस दिन तक काम नहीं कर पाए। कितने दिनों तक ही कर पाए सिर्फ वो, लेकिन यह पाया जाता है कि पच्चीस दिनों तक ही उन्होंने काम किया है। कंप्लीट नब चालीस दिनों तक उन्होंने काम नहीं किया, इसलिए पच्चीस वैल्यू यहाँ पर पुटअप होगी डी वन की। और यहाँ पर काम दिया हुआ तो काम कितना है, कितना काम पूरा हो पाया है, दो बटे तीन काम ही पूरा हो पाया है पच्चीस दिनों तक नब्बे आदमी। करना तो चालीस दिनों तक था लेकिन पच्चीस दिनों में इतना काम पूरा हो पाया है। तो इन्होंने पूछे हुआ है कि कितने पुरुषों को जाने दिया जाना चाहिए। जाने दिया जाना चाहिए मतलब कि ये नब्बे पुरुष थे, नाइन्टी मेंस थे, उसमें से हमें पता नहीं कितने पुरुषों को हटा दो ताकि जो काम है समय पर पूरा हो सके। तो कौन सा काम पूरा हो सके, एक काम में से दो बटे तीन काम तो पूरा हो चुका है, तो उसको माइनस कर देंगे तो बचा हुआ काम आ जाएगा। तो वो कितना होगा, थ्री वन ज़ा three minus two one divide by three. तो एक बटे एक बटे तीन काम कितने दिनों में पूरा हो जाना चाहिए। तो फ्रेंड्स यहाँ पर है हमारा नाइन्टी इंटू ट्वेंटी फाइव और ये three divide by two as it is रह जाएगा। और यहाँ पे डी टू की वैल्यू फ्रेंड्स क्या आएगी, डी टू क्या है, चालीस दिनों तक काम करना था लेकिन पच्चीस दिनों तक ही करा, तो यहाँ पर डी टू कितना आ जाएगा, बचे हुए दिन आ जाएंगे जिसमें इतने आदमी को काम करना है वो कितना आएंगे, चालीस में से आप पच्चीस माइनस कर दोगे तो दस माइनस पाँच पाँच, वापस इसको दे दिया तो फिर पंद्रह, पंद्रह दिन कितना वन डिवाइड बाई थ्री, उसका मल्टीप्लाई हम इधर जाके करेंगे वन डिवाइड बाई थ्री और फिफ्टीन भी यहाँ पर मैं नीचे लेके आ जाती हूँ, तो ये कितना होगा पंद्रह छंकी नब्बे हो जाएगा और ये थ्री से थ्री कैंसिल हो जाएगा और दो तिया छः और पाँच थ्री पंद्रह, तीन दूना छः एक सात, seventy five, ninety minus x की वैल्यू आएगी सेवेंटी फाइव और एक्स कितना आएगा इसमें से सेवेंटी फाइव माइनस हो जाएगा तो पंद्रह। तो ये एक्स फ्रेंड्स क्या था माना था हमने, ये एक्स हमने माना था कि कितने आदमियों को जाने देना चाहिए, तो कितने आदमी, पंद्रह आदमी को जाने देना चाहिए ताकि काम समय पर पूरा हो सके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए अकेला एक निश्चित कार्य को पंद्रह दिन में कर सकता है जबकि बी अकेला उसे दस दिन में कर सकता है। तो ए का एक दिन का काम यहाँ से निकाल लेंगे फ्रेंड्स हम एक वन डिवाइड बाय फिफ्टीन। इसी तरह से बी का एक दिन का काम हम निकाल लेंगे वो कितना, वन डिवाइड बाय टेन। अब क्या कहा है, ए ने काम शुरू किया और पाँच दिन के बाद बी से जुड़ गया, मतलब ए ने पाँच दिन तक काम अकेले किया और पाँच दिन के बाद बी भी उस काम को करने के लिए उससे जुड़ गया। तो ए का हम पाँच दिन का काम निकाल लेंगे वो कितना होगा, फाइव इंटू फिफ्टीन यानी कि पाँच कम पाँच, पाँच थ्री पंद्रह। ए का पाँच दिन का काम निकल गया, तो ए ने अकेले ने पाँच दिन तक इतना काम किया और उसके बाद बी इसके साथ जुड़ गया है, तो दोनों उन उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे ये पूछा है। तो कैसे करेंगे हम इस क्वेश्चन को, तो सबसे पहले तो हमें बचा हुआ ए ने पाँच दिन तक काम तो पूरा कर दिया, पाँच दिन का काम पूरा करने के बाद बी ने ज्वाइन किया है, तो बचा हुआ काम ही दोनों मिलकर करेंगे ना, तो हम बचा हुआ काम निकालेंगे, एक काम में से इस काम को माइनस कर देंगे थ्री वन थ्री, तो बचा हुआ काम ये रिमेनिंग वर्क ये आ जाएगा, इतना काम अभी बचा है। तो ये जो बचा हुआ काम है कितने दिनों तक दोनों मिलकर उसको पूरा करेंगे। तो ए का एक दिन का काम और बी का एक दिन का काम, दोनों का हम दोनों मिलकर कितना काम कर लेते वो निकाल लेते। तो one divide by fifteen plus one divide by ten, वो कितना निकलेगा, पंद्रह और दस का आप एलसीएम ले लीजिए, वो कितना आएगा, यहाँ पर ले लेती हूँ मैं, पाँच थ्री पंद्रह, पाँच दूना दस, थ्री वन ज़ा थ्री और टू वन ज़ा पाँच थ्री पंद्रह, पंद्रह दूना तीस, ये तीस एलसीएम आएगा, पंद्रह दूना तीस, दस तिया तीस, तीन दो पाँच और ये तीस, फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी। दोनों मिलकर एक काम को कितने टाइम में पूरा कर लेते हैं, कितना काम कर लेते हैं, वन डिवाइड बाय सिक्स काम कर लेते हैं। अब इन्होंने क्या कहा है कि बचा हुआ काम दोनों मिलकर कितने दिनों में पूरा कर लेंगे, ये क्वेश्चन में पूछा है। तो बचा हुआ काम कितना है, टू बाय डिवाइड बाय थ्री है। एक काम तो इतने में, एक काम को करने में कितना टाइम लग रहा है उनको इतना, तो टू डिवाइड बाय थ्री काम को पूरा करने में कितना टाइम लगेगा, तो ये टू डिवाइड बाय थ्री काम आ गया। तो ये कैसे हो जाएगा, छः दिन में पूरा कर लेते हैं दोनों मिलकर, तो दो डिवाइड बाय तीन काम का मल्टीप्लाई कर देंगे, वो आ जाएगा तीन दूना छः, दो दूना चार। ये दोनों मिलकर उसका बचे हुए काम को इतने दिनों में पूरा कर लेंगे। लेकिन इन्होंने कहा है कि काम कितने दिनों तक चलेगा, ये पूछा है। दोनों मिलकर जो बचा हुआ काम है चार दिन में तो पूरा कर लेंगे, लेकिन टोटल काम कितने दिनों तक चला चलेगा, तो कितने दिनों तक चलेगा फ्रेंड्स, बी ने पाँच दिन तक ऑलरेडी काम कर चुका था, तो उसके पाँच दिन का काम कितना निकला, वन डिवाइड बाई थ्री। तो उसने कितने दिन लगाए बी ने, ए ने, ए के पाँच दिन भी उसमें जुड़ जाएंगे और दोनों ने मिलकर चार दिन में कंप्लीट किया, तो टोटल नौ दिन तक काम चलेगा। क्वेश्चन बहुत अच्छा है, कंफ्यूज नहीं होना, इसका राइट आंसर फोर नहीं होगा, ये आप टिक मत करके आना, इसका आंसर नाइन होगा, क्योंकि इन्होंने पूछा है कि काम टोटल काम कितने दिनों तक चलेगा। तो दोनों ने मिलकर बचा हुआ काम चार दिन में पूरा करा और ए ने अकेले ने पाँच दिन में पूरा करा, तो टोटल काम कितने दिनों तक चला, नौ दिनों तक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, P and Q can finish a work in thirty days. तो पी और क्यू का हम यहाँ पर एक दिन का काम निकाल लेंगे, वो कितना आएगा, वन डिवाइड बाय थर्टी। अब इन्होंने कहा कि they work at it for ten days and Q left, दोनों ने एक साथ मिलकर कितने दिन काम किया, दस दिन। तो एक दिन का काम उनका ये रहा, तो दस दिन का काम कितना रहेगा उनका, दस का मल्टीप्लाई कर देंगे तो ten divide by thirty, one divide by तीन, दस दिन तक दोनों ने मिलकर इतना काम किया, एक बटे तीन काम को ही पूरा किया। आगे इन्होंने क्या कहा है, फिर क्यू चला गया, मतलब क्यू ने क्या कर दिया, छोड़ दिया, तो शेष कार्य को पी अकेला कितना, बीस दिनों में पूरा कर लेता है। तो सबसे पहले शेष काम निकाल लेते हैं हम, one minus one divide by three, तो शेष काम इस तरह से निकल जाए, थ्री वन ज़ा three minus one two divide by three, ये है रिमेनिंग वर्क यानी बचा हुआ काम। अब इस काम को जो बी है, जो क्या है, पी कितने दिनों में पूरा कर लेता है, बीस दिनों में, तो हम इसको इस तरह से लिख देंगे, two divide by three work किसके द्वारा? पी के द्वारा कितने दिनों में पूरा हो जा, हो रहा है, इन्होंने क्वेश्चन में ही दे के रखा है, कितना? बीस दिनों में। तो एक काम निकल जाएगा यहाँ पर, एक काम पी के द्वारा कितने दिनों में पूरा हो जाएगा? बीस गुणित तीन डिवाइड बाय टू, तीस दिन लगाएगा वो। मतलब एक काम को पी के द्वारा कितने दिनों में? तीस दिनों में। क्वेश्चन में क्या पूछा है? पी अकेला कार्य को पूरा करने में कितना समय लगाएगा? तो तीस दिन लगाएगा। तो उसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि ए और बी एक काम को क्रमशः साठ दिन और पिचहत्तर दिन में पूरा कर सकते हैं। दोनों एक साथ शुरू करते हैं, लेकिन एक निश्चित समय के बाद ए उसे छोड़ देता है। ऐसी स्थिति में बी शेष कार्य को तीस दिनों में पूरा करता है। तो ए ने कितने दिनों के बाद काम छोड़ा? तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन मैं लॉन्ग मेथड से भी आपको करवा सकती हूँ, लेकिन मेरे ख्याल से लॉन्ग मेथड बहुत ज़्यादा लॉन्ग हो जाएगी। तो इसके लिए मैं आपको फॉर्मूला या फिर आप ट्रिक समझ लिए वो बता देती हूँ। सिर्फ यही क्वेश्चन इस ट्रिक से हो पाएगा, तो ये आप इसको याद कर लीजिए, कहीं ना कहीं कॉपी में नोट कर लीजिए। इसका फॉर्मूला होता है B minus X divide by A plus B into A. अब यहाँ पर ए क्या है और बी क्या है ये मैं आपको बता देती हूँ। ये बी का कितने दिनों में काम करता है और ए क्या है, ए के द्वारा कितने दिनों में काम करता है वो यहाँ पर दिन दे के रखे हैं। और एक्स क्या है, एक्स वो वैल्यू है जिसमें जो शेष कार्य जो बी है बचा हुआ कार्य कितने दिनों में पूरा करता है ये वो दिन होते हैं। तो सिर्फ इसी को ध्यान में रख लीजिए कि इस क्वेश्चन के लिए फॉर्मूला अप्लाई होगा। तो बी कितने दिनों में पूरा करता है, सेवेंटी फाइव डेज में। और यहाँ पर भी बी का काम है और यहाँ पर भी बी के दिन है और यहाँ पर भी बी के दिन है। तो बी कितने दिनों में, तीस दिनों में काम करता है। और ए कितने दिनों में काम करता है, साठ, और बी का कितना है, सेवेंटी फाइव इंटू सिक्सटी। इसे सिंप्लीफाई कर लेंगे तो कितना होगा यहाँ पर, फाइव फोर्टी फाइव इंटू सिक्सटी, और ये हो जाएगा यहाँ पर फाइव वन थर्टी फाइव। अब इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं, फाइव नाइन ज़ा फोर्टी फाइव, पाँच दूना दस, पाँच सत्तो पैंतीस, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री नाइन ज़ा ट्वेंटी सेवन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री टू ज़ा सिक्स। तो कितने दिन लगे हैं उसको, ट्वेंटी डेज। तो ये क्वेश्चन के लिए आप ये ट्रिक याद रख लीजिए क्योंकि ये इसमें कम समय में आपका काम हो जाएगा। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। जहाँ पर फ्रेंड्स ट्रिक ट्रिक लगेगी, जहाँ पर मुझे लगेगा कि लॉन्ग मेथड से बहुत ज़्यादा लंबा हो रहा है क्वेश्चन, वहाँ पर मैं आप लोगों को ज़रूर ट्रिक बताऊँगी। लेकिन जहाँ पर ट्रिक की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा सा भी क्वेश्चन में चेंज होने पर आपकी ट्रिक काम नहीं करेगी, वहाँ मैं आपको ट्रिक नहीं बताऊँगी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। ए अकेला एक कार्य को करता है तो वह उस विशेष कार्य को पूरा करने में ए प्लस बी द्वारा लिए गए समय से 25 दिन अधिक लेता है, जबकि बी प्लस बी अकेले ए, ए और बी दोनों के द्वारा समाप्त किए गए काम से 49 दिन अधिक लेता है। तो एक ही काम को ए और बी मिलकर पूरा करने में कितना समय लगाएंगे? ये भी लॉन्ग मेथड से बहुत लॉन्ग पड़ जाएगा, तो इसके लिए भी मैं आपको ट्रिक या फिर फॉर्मूला बता देती हूँ। वो होगा अंडर रूट ए बी।
अब यहाँ पर ए और बी क्या है? ए और बी ये वो टाइम है जब इन्होंने दिन अधिक, जो अधिक दिन ले रहे हैं ना वो होते हैं। तो ए का अधिक दिन कितना? पच्चीस है। बी कितना ले रहा है? फोर्टी नाइन ज़्यादा दिन ले रहा है। उन दोनों का मल्टीप्लाई करना है। फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव होता है, सेवन सेवन ज़ा फोर्टी नाइन, अंडर रूट करेंगे, फाइव और सेवन कॉमन आ जाएगा, पाँच सौ पैंतीस। तो दोनों जो मिलकर उस काम को कितने दिन में पूरा कर लेंगे? पैंतीस दिन में। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। एक ऑप्शन यहाँ पर भी आप देख सकते हैं, जगह नहीं थी मैंने यहाँ पर कर दिया, तो फोर्टी फाइव डेज ये एक ऑप्शन ये भी, लेकिन इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। मीशू को हर दिन काम करने के लिए एक सौ दस रुपये मिलते हैं। यदि वह इकतीस दिनों में महीने में इतने कमाता है तो उसे कितने दिनों तक काम किया, ये आपको बताना है। तो फ्रेंड्स एक दिन काम करता है तो एक दिन के उसको एक सौ दस रुपये मिलते हैं, और उसने इकतीस दिन काम किया तो इकतीस दिन के उसको कितने मिलेंगे, कितने पैसे मिल रहे हैं? टू सेवन फाइव ज़ीरो। तो यहाँ पर इन्होंने पूछा है कि उसे कितने दिनों तक काम करना होगा, तो वो नंबर ऑफ डेज़ आपको निकालने के लिए इस टाइप के क्वेश्चन में क्या करना पड़ेगा, जो उसने टोटल इकतीस दिन काम करे उसको आपको एक दिन वाले काम से डिवाइड करना होगा, नंबर ऑफ डेज़ आ जाएंगे। तो ये अगर हम डिवाइड करते हैं तो ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह पंजे पचपन, तो कितना मिला? ट्वेंटी फाइव डेज़। तो उसको कितने दिन काम करना पड़ेगा? पच्चीस दिन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए अकेला किसी कार्य को आठ दिनों में कर सकता है जबकि बी अकेला उसे दस दिन में कर सकता है। यदि वे एक साथ कार्य करते हैं तो नब्बे नौ सौ रुपये का पारिश्रमिक प्राप्त करते हैं, तो दोनों व्यक्तियों के हिस्से का पता लगाएं। फ्रेंड्स ये वाला जो क्वेश्चन है बहुत आईएमपी है। ये क्वेश्चन जो है जीडी में पूछा गया था। फ्रेंड्स मैं जीडी के क्वेश्चन इसलिए आपको बीच-बीच में बताती रहती हूँ क्योंकि जीडी के क्वेश्चंस जो हैं टेक्निकल के क्वेश्चंस लगभग मिलते जुलते हैं, तो उसके क्वेश्चंस भी आप सॉल्व करते जाइए ताकि आपकी एग्जाम की प्रैक्टिस हो जाए कि किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं और उन क्वेश्चनों की भी आपकी प्रैक्टिस हो जाए। बाई चांस कभी वो क्वेश्चन आपके टेक्निकल में इंक्लूड हो गए तो आप उनको कर तो पाओगे, इसलिए मैं जीडी के क्वेश्चन भी बीच बीच में आपको बताती रहती हूँ कि जीडी में भी कौन से क्वेश्चन अभी सोलह को पूछे गए थे। तो ये क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इस टाइप के मैं और क्वेश्चन दो तीन करवाऊंगी जिसमें थोड़ा चेंजेस होगा। तो चलिए हम वीडियो में मेरे साथ बने रहिए और चलिए हम इस क्वेश्चन को देख लेते हैं कैसे सॉल्व करना है। ए अकेला किसी कार्य को आठ दिन में, तो ए का एक दिन का काम कितना होगा? वन डिवाइड बाय एट। बी का एक दिन का काम कितना होगा? वन डिवाइड बाय टेन। तो यहाँ पर जब भी आपसे ये पैसे की बात होती है कि इतना पारिश्रमिक मिल रहा है तो ए का हिस्सा बताओ, बी का हिस्सा बताओ, इसमें आपको ए और बी जो है इनके एक दिन का जो काम हमने निकाले उनका आपको रेशो लेना होता है। One divide by eight ratio one divide by ten. अब रेशो के लिए आपको इसको सिंप्लीफाई करना है। इसको सिंप्लीफाई कैसे करते हैं हम, आठ और दस का एलसीएम ले लेते हैं। ये टू फोर ज़ा एट, टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू और ये फाइव वन ज़ा फाइव। एलसीएम कितना आया, पाँच दूना दस, दस दूना बीस, बीस दूना चालीस, चालीस एलसीएम आ गया। उस चालीस को आपको इससे डिवाइड करना है और टेन से भी डिवाइड करना, तो ये आपका रेशो कंप्लीट आ जाएगा। कितना होगा, आटा पंजे चालीस, दस चौक चालीस, तो कितना रेशो मिला, फाइव एस टू फोर। ये आपको मिल गया ए और बी का रेशो।
अब क्या है कि क्वेश्चन में अगर हम पढ़ें तो इनको दोनों को मिलाकर कितने नब्बे रुपये का नौ सौ रुपये का पारिश्रमिक प्राप्त करते हैं। मतलब ए और बी दोनों को कितने रुपए मिलते हैं? नौ सौ रुपये। तो ए का हिस्सा कितना है? फाइव एक्स। बी का हिस्सा कितना है? फोर एक्स। तो यहाँ से हम एक्स की वैल्यू निकाल लेंगे, पाँच चार नाइन एक्स और ये नौ सौ, ये सौ। एक्स की वैल्यू यहाँ से हमें कितनी मिली? सौ मिली। अब इन्होंने क्वेश्चन में क्या पूछा है कि दोनों व्यक्तियों के हिस्से का पता लगाए, तो ए का हिस्सा कितना होगा? फाइव एक्स। तो five x, five into x की वैल्यू हंड्रेड, पाँच सौ रुपये। और बी का हिस्सा कितना होगा? फोर इंटू हंड्रेड यानी कि चार सौ रुपये। ए का हिस्सा पाँच सौ और बी का चार सौ, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। चलिए और थोड़ा से इस टाइप के हम क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमित, विपुल और कपिल एक कार्य को क्रमशः बारह, सोलह और चौबीस दिनों में पूरा करते हैं। तो सभी के एक एक दिन के हम निकाल लेते हैं। एक एक दिन का, अमित का एक दिन का कितना निकलेगा? वन डिवाइड बाय ट्वेल्व। और ये कौन है अमित के बाद? विपुल। विपुल का कितना निकलेगा? वन डिवाइड बाय सिक्सटीन। और लास्ट में कपिल, कपिल का वन डे का वर्क कितना निकलेगा? One divide by twenty four. अब क्या है, उस काम को एक साथ करने पर उन्हें इतने रुपए की रेशि प्राप्त होती है। तो एक साथ मिलने वाला हम रेशो निकालते हैं, मैंने बताया कि आपको रेशो निकाल, तो अमित, विपुल और कपिल तीनों का रेशो निकालेंगे, one divide by twelve is to one divide by sixteen is to one divide by twenty four. इन तीनों का आपको एलसीएम लेना है। एलसीएम कितना आएगा? बारह, सोलह और चौबीस का एलसीएम फ्रेंड्स आप निकालोगे तो वो मिलेगा अड़तालीस। अभी आप निकाल लीजिएगा, मैं यहाँ निकाल नहीं रही हूँ। तो ये इंडिविजुअल रेशो इनके आ जाएंगे, वो कितने आएंगे? Forty eight divide by twelve, forty eight divide by sixteen, forty eight divide by twenty four. ये हो जाएगा बारह चौक अड़तालीस, सोलह अड़तालीस और चौबीस दूना अड़तालीस। तो रेशो कितना मिला? Four is to three is to two. अब इन्होंने क्या बोला है कि तीनों को मिल मिलाकर इतनी राशि मिलती है, तो A plus B plus C तीनों को मिलाकर कितनी, इतनी सत्ताईस सौ रुपये मिलते हैं। तो ये किसके बराबर हो जाएगा? Four x plus three x plus two x. तो ये कितना होगा? चार तीन सात आठ नौ, nine x is equal to two seven double zero. तो नौ तिया सत्ताईस, एक्स की वैल्यू मिली हमें थ्री हंड्रेड। अब इन्होंने क्या पूछा है? विपुल का हिस्सा कितना है। तो विपुल का हिस्सा कितना होगा, कहाँ गया विपुल का हिस्सा? ये है तीन एक्स, तीन एक्स होगा तो थ्री इंटू थ्री हंड्रेड यानी कि नौ सौ रुपये। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन फोर। इस तरह से आपसे अमित का, कपिल का भी पूछ सकते हैं, तो उनका भी आप निकाल सकते हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए एक कार्य को नौ दिनों में कर सकता है और बी उसी कार्य को पंद्रह दिनों में कर सकता है। तो ए एक काम, ए का एक दिन का काम कितना आ जाएगा? One divide by nine बी का एक दिन का काम कितना आ जाएगा? वन डिवाइड बाय फिफ्टीन। यदि वे एक साथ कार्य करते हैं तो ए और बी को उनकी मजदूरी किस अनुपात में, अब अनुपात पूछ लिया तो अनुपात निकालना बहुत ईजी है। वन डिवाइड बाय नाइन और वन डिवाइड बाय फिफ्टीन का रेशो ले लेते हैं। नाइन और पंद्रह का एलसीएम निकाल लीजिए, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री वन ज़ा थ्री, फाइव वन ज़ा फाइव, ये निकल गया एलसीएम कितना, थ्री थ्री ज़ा नाइन, नौ पंजे पैंतालीस, पैंतालीस डिवाइड बाय नाइन, पैंतालीस डिवाइड बाय फिफ्टीन, पंद्रह ते पैंतालीस, नौ पंजे पैंतालीस, तो फाइव एस टू थ्री इसका रेशो कितना निकला, ऑप्शन सी इसका आंसर होगा। बहुत इजी क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक व्यक्ति एक काम को 26 दिन में कर सकता है और दूसरा व्यक्ति उसी काम को 39 दिनों में कर सकता है। यदि वे एक साथ कार्य करते हैं तो पहले व्यक्ति की मजदूरी दूसरे व्यक्ति की मजदूरी की कितने प्रतिशत अधिक है। प्रोसेस सेम है, थोड़ा सा प्रतिशत वाला पॉइंट इन्होंने ऐड कर दिया है, तो कैसे करना है मैं आपको बता देती हूँ। तो यहाँ पे आ जाएगा, एक व्यक्ति मान लिया ए, वो कि उसका एक दिन का काम कितना आ जाएगा वन डिवाइड बाई ट्वेंटी सिक्स, और दूसरा व्यक्ति मान लिया बी, उसका एक दिन का काम कितना आ जाएगा वन डिवाइड बाई थर्टी नाइन। अब इनका रेशो ले लेते हैं, one divide by twenty six, one divide by thirty nine, इसका हम अगर एलसीएम लेंगे तो वो कितना आएगा सेवेंटी एट। अब seventy eight divide by twenty six करेंगे, seventy eight divide by thirty nine करेंगे तो ये हो जाएगा, ये थ्री टाइम डिवाइड हो जाएगा और ये थर्टी नाइन से कितने टू टाइम डिवाइड हो जाएगा, थ्री एस टू टू हमें मिला रेशो। अब रेशो मिल गया, रेशो मिलने के बाद तो हम दूसरी प्रोसेस कर ही सकते हैं। क्या बोला है इन्होंने कि पहले व्यक्ति की मजदूरी दूसरे व्यक्ति की मजदूरी से कितने प्रतिशत अधिक है। तो पहले व्यक्ति की मजदूरी कितनी है, किससे बोला है, मैंने हमेशा एक परसेंटेज का आपको वीडियो बनाया है जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैं दे दूंगी। उसमें मैंने परसेंटेज के बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों को कराए हैं जिसमें आप सारे क्वेश्चन अटेंड करिए, उससे एक क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, वो भी आपके लिए हेल्पफुल रहेगा। तो उसमें मैंने बताया कि जब भी जिससे से बोला जाता है उसको आपको नीचे लिखना है। तो किससे, पहले व्यक्ति की मजदूरी दूसरे व्यक्ति की मजदूरी से, तो दूसरे व्यक्ति की मजदूरी कितनी है, टू है, तो ये टू, तो पहले व्यक्ति की मजदूरी से कितना प्रतिशत अधिक है, अधिक है मतलब कितना ज़्यादा है इससे, एक ज़्यादा है, प्रतिशत पूछा है इसलिए हम सौ का गुणा कर देंगे तो कितना हो जाएगा फिफ्टी परसेंट। तो इसका राइट आंसर क्या होगा, पचास प्रतिशत अधिक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि ए बी और सी ने अट्ठारह सौ रुपये की लागत से कार्य को पूरा किया, मतलब तीनों मिलकर काम करते हैं तो उनको अट्ठारह सौ रुपये मिलते हैं। ए ने छः दिन के लिए काम किया, बी ने चार दिन के लिए और सी ने नौ दिन के लिए काम किया। यदि उनकी दैनिक मजदूरी इस रेशो में है तो आपको ए का शेयर बताना है कि ए को कितनी राशि प्राप्त हुई। तो फ्रेंड्स यहाँ पर रेशो दे के रखा है ए बी और सी का। ए ने कितने दिन काम किया उसका मल्टीप्लाई आपको यहाँ करना है, बी ने कितने दिन काम किया उसका मल्टीप्लाई यहाँ करना है, सी ने कितने दिन काम किया उसका मल्टीप्लाई आपको यहाँ करना है। तो नया रेशो हमें क्या मिलेगा, ये यहाँ पर फोर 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 नहीं है, सी का शेयर कितना है नाइन है। चलिए पाँच छः तीस हो जाएगा, छः चौक ट्वेंटी फोर और नौ चौक थर्टी सिक्स, छत्तीस। अब और सिंप्लीफाई करेंगे इसको, सिक्स अगर डिवाइड करेंगे तो छः पचाम तीस, छः चौक चौबीस, छः छः छत्तीस, five S two four S two six एक नया रेशो आया है। इसके अकॉर्डिंग हम ए का शेयर निकालेंगे। तो शेयर निकालने के लिए हम क्या करते हैं, टोटल, टोटल कितना है, छः चार दस और पाँच पंद्रह आएगा। और किसका शेयर, ए का निकालना, तो ए का कितना, पाँच पार्ट है और टोटल कितने पैसे उसका आपको मल्टीप्लाई करना है। तो उसको सिंप्लीफाई करेंगे, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन। तो ए का शेयर फ्रेंड्स कितना आया यहाँ पर, छः सौ रुपये। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन ए। तो फ्रेंड्स ये था हमारा टाइम एंड वर्क का वीडियो, जिसमें मैंने टाइम और वर्क के जितने भी क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं सभी टाइप के क्वेश्चन आप लोगों के साथ डिस्कस कर लिए हैं। टोटल आप लोगों के साथ थर्टी क्वेश्चन डिस्कस किए हैं। आई होप वीडियो आपको पसंद आया हो। और भी कुछ डाउट हो या तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, या फिर आप चाहते हैं कि मैडम हमें ये वाला टॉपिक आप डीपली कराइए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिएगा, मैं उसे ज़रूर आपको सॉल्व करवाऊंगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।